Hello everyone, welcome to electrical department. आज की इस वीडियो में एक न्यू जॉब वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं जो कि आ रहा है एस जे वी एन की तरफ से, यानी कि सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड की तरफ से काफ़ी अच्छी वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें डिप्लोमा के लगभग सभी ब्रांच के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। जो आपका पोस्ट होने वाला है वो जूनियर इंजीनियर का पोस्ट होने वाला है। इसमें अप्लाई करने का स्टार्टिंग डेट क्या है और आप, आप कब तक अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में सब कुछ आपको वीडियो को बताएंगे। तो आप लोग कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो वैकेंसी है एस जे वी एन की तरफ से निकाला गया है, यानी कि सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड, जो कि एक मिनी रत्ना कंपनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एस जे वी एन लिमिटेड है ये ज्वाइंट वेंचर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ हिमाचल प्रदेश का। इसमें सबसे पहले आप लोग देखिए इसमें वैकेंसी किस किस ब्रांच के लिए निकाला गया है। तो देखिए, अगर आपने डिप्लोमा किया है, थ्री ईयर का डिप्लोमा आपके पास है सिविल में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल के लिए है, मैकेनिकल के लिए है, एच आर के लिए है और एफ एंड यहाँ पर है एक, उसके लिए है। तो आपको यहाँ बता दें जो सिविल के लिए जो वैकेंसीज है, इसमें जो आपका पोस्ट होने वाला है आपका जूनियर फील्ड इंजीनियर का होने वाला है और इसमें जो वैकेंसी है टोटल थर्टी वैकेंसी है। इसमें full time diploma in civil engineering में मांगा गया है। इसके बाद बात करें इलेक्ट्रिकल के लिए तो थर्टी फाइव वैकेंसीज हैं। अगर आपने डिप्लोमा किया है इलेक्ट्रिकल से फुल टाइम तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसी प्रकार से इसमें मैकेनिकल से अगर आपने डिप्लोमा किया है फुल टाइम तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो आपका पोस्ट होने वाला है वो जूनियर फील्ड इंजीनियर का होने वाला है। और इसमें एच आर का निकला है जिसमें ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं, तो उसके बारे में हम बाद में देख देंगे। आप लोगों को NOTIFICATION इसको सेंड कर देंगे, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। जो अदर है यहाँ पर हम केवल टेक्निकल की बात करेंगे। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, जूनियर फील्ड इंजीनियर पोस्ट होने वाला है आपका। और सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल से अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो थर्टी, थर्टी ईयर्स है। अगर आप थर्टी ईयर्स से कम है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अगर सैलरी की बात करें, सैलरी की बात करें तो आपका जो जूनियर फील्ड इंजीनियर और जूनियर फील्ड ऑफिसर का पोस्ट होगा उसमें आपको सैलरी पैंतालीस हज़ार पर मंथ दिया जाएगा। और अगर बात करें एज में छूट की तो रूल के अकॉर्डिंग रूल के अकॉर्डिंग जो एज में छूट दिया जाता है वो आपको दिया जाएगा। एस सी एस टी के लिए पाँच ईयर का छूट है। इसी प्रकार से अन्य कैटेगरी के लिए भी यहाँ पर एज में छूट दिया गया है। अगर बात करें हम इसके सिलेक्शन प्रोसेस का, इसके सिलेक्शन प्रोसेस में केवल दो स्टेप होता है। पहला स्टेप होता है आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। इसके बाद जो भी कैंडिडेट कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में शॉर्टलिस्टेड होते हैं उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाता है। इसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाता है। और अगर बात करें टेस्ट सेंटर की, आपका टेस्ट सेंटर कहाँ हो सकता है, तो देखिए हिमाचल प्रदेश के किसी भी यहाँ पर एरिया दिया गया, यहाँ पर कहीं भी हो सकता है, चंडीगढ़, मोहाली और देहरादून। जब आप फॉर्म को फिल करेंगे तो दो रेफरेंस आपसे पूछा जाएगा, जो, जो भी दो रेफरेंस आप डालेंगे वहीं पर आपका टेस्ट होगा।
कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की बात करें तो इसमें जो आपका एग्जाम होगा वो दो पार्ट में होगा, यानी कि सत्तर क्वेश्चन होंगे आपके जो रिलेवेंट डिसिप्लिन यानी कि इलेक्ट्रिकल से अप्लाई करेंगे तो इलेक्ट्रिकल के सत्तर क्वेश्चन होंगे, मैकेनिकल से करेंगे तो मैकेनिकल से, अथवा सिविल से करेंगे तो सिविल के सत्तर क्वेश्चन होंगे और थर्टी क्वेश्चन जो होंगे आपके वो जनरल एप्टीट्यूड के होंगे। और यहाँ पर देखिए कुछ कंडीशन भी दिया गया है कि कौन कौन से रीजन के जो कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो बात करें उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर एंड चंडीगढ़ के कैंडिडेट जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर बात करें यहाँ परमानेंट जॉब है या टेम्प्रोरी है तो आपको बात बता दें इसमें ये जो जो वैकेंसीज निकाली गई हैं ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस है, लेकिन इसमें काफ़ी अच्छी सैलरी देखने को मिली, यानी कि पैंतालीस हज़ार पर मंथ। और ये सैलरी डिपेंड करता है आपका किस एरिया में पोस्टिंग होगा, जिस एरिया में पोस्टिंग होगा उस वहाँ पर सैलरी आपके पैंतालीस हज़ार से बढ़कर और अधिक हो जाएगी। तो अगर ये बात करें जो कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट है ये तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट ये वैकेंसीज निकाली गई हैं और ये कॉन्ट्रैक्ट जो है दो साल बढ़ाया जा सकता है, यानी कि मैक्सिमम पाँच साल का ये कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है। तो अगर हम इसमें अप्लाई फ़ीस की बात करें तो यहाँ पर अप्लाई फ़ीस जो रखा गया है वो तीन सौ प्लस जी एस टी अठारह परसेंट, यानी कि लगभग साढ़े तीन सौ के करीब इसका अप्लाई फ़ीस रखा गया है। अगर यहाँ पर हम इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो इसमें आप तेईस एक दो हज़ार तेईस से यानी कि दस ए एम से आप अप्लाई कर सकते हैं, बारह दो दो हज़ार तेईस तक इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने अप्लाई करने का प्रोसेस क्या है यहाँ पर बिल्कुल NOTIFICATION में दिया गया है और कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा अप्लाई करने के लिए वो भी यहाँ पर दिया गया है। तो आप लोग इसको पढ़ के अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर से अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि भले ही ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब है लेकिन काफ़ी अच्छी सैलरी इसमें देखने को मिलता है। पाँच साल का कॉन्ट्रैक्ट है, तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं ज़रूर से अप्लाई कीजिएगा। और अप्लाई का लिंक हमने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप लोग अप्लाई कर लीजिएगा। और अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं ज्वाइन हुए हैं तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, ऐसे ही जॉब अपडेट वहाँ पर हम देते रहते हैं। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।